हाँ चलो। अपन इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर बात कर रहे थे बेटा, और अपन ने इसके अंदर सबसे पहले देखा था पोटेंशियल। क्या देखा था अपन ने? देखा था पोटेंशियल। पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या आया था बेटा अपने पास? पोटेंशियल फॉर्मूला दो आ गए थे अपने पास। सबसे मेन फॉर्मूला तो आया था W upon Q। W क्या है यहाँ पर? इनफाइनाइट से इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कोई पॉइंट पर लेके आएँगे तो जो वर्क करने पड़ेगा वो वर्क, और जिस चार्ज को लेके आए वो क्या है आपका Q। यानी मैं ऐसे बोलूं, इनफाइनाइट से Q charge को आप इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई पॉइंट पर लेकर आए तो आपने वर्क कितना किया? W। तो इसको नोटेशन में क्या लिख दूं? वर्क तो है, लेकिन कहां से? इनफाइनाइट से कोई पॉइंट P तक लाने में जो वर्क किया वो डिवाइडेड बाई क्या है आपका? Q। Q क्या है? वो चार्ज जो आप लेकर आए। तो पोटेंशियल V equals to अपने पास फॉर्मूला आ गया था W अपॉन Q। एक तो फॉर्मूला ये था, और इसी के बेस पर, इसी के बेस पर अपन ने पोटेंशियल निकाला due to a point charge. Potential due to point charge, एक सिंगल चार्ज है। क्या है आपका? एक सिंगल चार्ज। समझना यहाँ पर, ये एक सिंगल चार्ज है आपका कितना? Q। ये एक सिंगल चार्ज है आपका Q। Due to this single charge Q, R distance पर इस पॉइंट P पर पोटेंशियल कितना आएगा? तो पोटेंशियल अपन निकाला V कितना आ गया? K Q upon R। बेटा आर स्क्वायर बोल के दिमाग खराब मत करो, पूरा बता चुका हूं कि आर स्क्वायर कब आएगा, आर कब आएगा, Q1 Q2 कब आएगा और Q कब आएगा। चार फॉर्मूले बताए। फोर्स के लिए K Q1 Q2 upon R square. अच्छा ये फॉर्मूले हैं लेकिन किसके बीच में, तो ध्यान रखना दो पॉइंट चार्जेस हैं Q1 और Q2, इनके बीच में फोर्स का फॉर्मूला क्या है? K Q1 Q2 upon R square, ये फोर्स का फॉर्मूला। इसी को अपन ने फील्ड में कन्वर्ट किया तो अपन ने कहा force on unit test charge, यानी Q1 तो था, Q2 कितना हो गया? 1, तो हो गया K Q upon R square. Potential energy K Q1 Q2 upon R, अब इसको क्या कर दिया अपन ने? यूनिट, तो कितना हो गया? के क्यू अपॉन आर। ये चार फॉर्मूले हैं लेकिन चारों हर जगह के लिए नहीं है, ये यूनिट चार्ज या पॉइंट चार्ज के लिए है। जब पोटेंशियल एनर्जी और फोर्स निकालेंगे तब तो किसके बीच में? पॉइंट चार्जेस के बीच में। कहां पर? पॉइंट चार्जेस के, ठीक है। चलो पोटेंशियल तक यहां तक आने समझ में आ गई आपको। इसके बाद अपन ने करा ड्यू टू डाइपोल पोटेंशियल निकाला था, और साथ साथ में अपन ने कहा भाई बहुत सारे चार्जेस हैं, मान लो Q1, Q2, Q3, Q4 ऐसे है। यहाँ पर चार्ज Q1, यहाँ चार्ज Q2, यहाँ चार्ज Q3, इसी तरह से यहाँ चार्ज क्या है? Qn।
पीछे बढ़ जाओ। तो तेरे को भी सोचना चाहिए, तेरे को भी सोचना, मैं सोचना चाहिए पहले कि मुझे आगे नहीं बैठना चाहिए। तो इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आएगा? तो अपन बोलेंगे K Q one upon R one. इस क्यू वन की यहाँ से यहाँ तक डिस्टेंस कितनी लिखी थी अपन ने? आर वन. तो यहाँ पोटेंशियल कितना आ गया? K Q one upon R one. फिर यहाँ पर ये डिस्टेंस कितनी है आपकी? Are to. तो पोटेंशियल कितना आ गया आपका? K Q two upon R two. इसी तरह से एन चार्जेस हैं तो लास्ट में कितना आ गया था? Plus K Q N upon R N. ये आ गया आपके पास टोटल पोटेंशियल। ये आ गया अपने पास टोटल पोटेंशियल कहां पर? पॉइंट पी पर। पॉइंट पी पर due to system of charges, due to system of charges यहां पर पोटेंशियल कितना आएगा? पोटेंशियल इतना आएगा। इसके बाद में अपन ने करा एक डाइपोल लिया अपन ने, यहां पर था माइनस क्यू चार्ज और यहां पर क्या था आपका? प्लस क्यू चार्ज। ये पॉइंट आपका था ओ। इससे आर डिस्टेंस पर यहां पर इस पॉइंट पी पर आपको क्या निकालना था? पोटेंशियल निकालना। क्या निकालना था? पोटेंशियल। तो इसका आंसर इस पॉइंट पी पर पोटेंशियल जो आया था वी, उसका आंसर आया था K P cos theta upon R square. तो फॉर्मूले भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं फॉर्मूले इंपॉर्टेंट नहीं है। V equals to K P cos theta upon R square. यहां पर P क्या था? Q multiply two A और थीटा स्पेशल केस किए थे, थीटा जीरो, थीटा वन एट्टी और थीटा नाइनटी। थीटा जीरो तो कॉस जीरो, कॉस जीरो तो मैक्सिमम वैल्यू होगी, तो उस समय तो पोटेंशियल कितना आएगा? K P upon R square. Theta one eighty है, कॉस वन एटी कितना होता है? माइनस वन, यहां कितना आ गया? माइनस वन, तो आ गया minus K P upon R square. और थीटा कितना है? नाइनटी, सबसे इंपॉर्टेंट थीटा यदि कितना है आपका? नाइनटी, तो कॉस नाइनटी, कॉस नाइनटी कितना हो गया आपका? जीरो। अच्छा वो बोला, नहीं तो लोग देख के वन बोल के वन ही बोलने वाले थे। तो ये कितना हो गया आपका? जीरो, तो पोटेंशियल कितना आ गया आपका? यानी इक्वेटोरियल लाइन पर पोटेंशियल कितना आता है? डाइपोल के इक्वेटोरियल पॉइंट पर पोटेंशियल कितना आता है? जीरो। डाइपोल के एक्सियल लाइन पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आता है? Two K P upon X cube, two K P upon dipole के इक्वेटोरियल लाइन पर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना आता है? K P upon X cube. फॉर्मूले पूरे अपने माइंड में रहने चाहिए, क्योंकि फॉर्मूले बेस्ड तो न्यूमेरिकल आएंगे।
आप ढूंढते रहो, पता नहीं कौन से आएँगे, लेकिन सिंपल न्यूमेरिकल आएँगे। आगे चलते हैं अपन। इसके बाद में करा अपन ने सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी निकाली थी, है ना? और उसमें क्या बोला अपन ने कि भाई जैसे यहाँ पर चार्ज है Q1, यहाँ पर चार्ज क्या आपका? Q2, यहाँ चार्ज कितना है? Q3 और यहाँ चार्ज कितना है Q4। तो डिफरेंट डिफरेंट चार्जेस हैं और इनके बीच की डिस्टेंसेस दे रखी थी। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या निकाला था अपन ने? सारे कॉम्बिनेशन बता दो। K Q one Q two upon R one two, K Q one Q three upon R one three, K Q one Q four upon R one four, K Q two Q three upon R two three, K Q two Q four upon R two four, K Q three Q four upon R three four. यही पॉसिबल कॉम्बिनेशन थे। जो जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो जाएँगे उनसे क्या बना देंगे अपन? पोटेंशियल एनर्जी। बढ़ गई बात, यहाँ तक तो अपनी बात क्लियर थी ना, ये तो हो गया अपना पिछला रिवीजन। इसके बाद में अपन आगे कहाँ आए थे? एक छोटा सा एक और रिलेशन भी था अपना, E इक्वल्स टू क्या था आपका? Minus dV upon D R, ये कहा था अपन। इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल में रिलेशन क्या होता है? E equals to minus dV upon D R, यानी डी बाई डी आर को अपन ने बोला ये पोटेंशियल है और नीचे डिस्टेंस है, इसलिए क्या बोलेंगे इसको? Potential gradient. इलेक्ट्रिक फील्ड की बहुत भारी डेफिनेशन देनी है आपको, तो बोलोगे मैथमेटिकली ये क्या है? Potential gradient. The negative value, the negative value of potential gradient is equal to electric field. Mathematically the negative value of potential gradient is equal to electric field. मतलब फॉर्मूले से भी आप बना सकते हो मैथमेटिकली लिख के, ठीक है। चलते हैं आगे। इसके बाद आज का जो नया टॉपिक है वो कौन सा देखो इधर, नेक्स्ट टॉपिक है आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस। आज का टॉपिक कौन सा है आपका? इक्विपोटेंशियल सरफेस। करवाया थोड़ी था अभी तक। इक्विपोटेंशियल सरफेस जानते हो, नाम से पता लग रहा है क्या क्या होता है इक्विपोटेंशियल? नाम से बताओ क्या समझे। इक्वी यानी इक्वल, पोटेंशियल कहां पर? सरफेस पर। एक ऐसी सरफेस जहां पर पोटेंशियल क्या हो? इक्वल, सेम हो, उस सरफेस को क्या बोलेंगे अपन? Equipotential surface. एक बार इसका एग्जांपल देखते हैं एक बार। देखो इधर ये पॉइंट चार्ज है, ये पॉइंट चार्ज क्यों, इससे आर डिस्टेंस का ये एक मैं स्पीयर बनाऊं, क्या बनाऊं मैं? ये आपको सर्कल दिख रहा है, जो सर्कल नहीं, ये क्या है?
बताओ मुझे इसके हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होगी? तो बोलूँगा पोटेंशियल वैल्यू कितनी होगी? के क्यू अपॉन आर. देखो आर सेम है, तो यहाँ पर यदि फाइव वोल्ट है तो यहाँ पर भी कितना होगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल कितना होगा, फाइव ही तो होगा। यानी हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा आपका, सेम। समझ में आई? यार इसी चीज को बोलते हैं इक्वी पोटेंशियल सरफेस। उस स्फीयर पर पूरे पॉइंट्स के ऊपर पोटेंशियल क्या होगा आपका, सेम। जैसे मैंने एक इमेजिनरी ऐसी सरफेस ले लेता हूँ, ये लो, एक इमेजिनरी सरफेस है ऐसे, इसके इस पॉइंट पर मान लो पोटेंशियल है फाइव वोल्ट, यहाँ पर भी कितना है फाइव वोल्ट, यहाँ पर भी कितना है, मैंने बोला फाइव वोल्ट, यहाँ पर भी कितना है, मैंने बोला फाइव वोल्ट। तो हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल कितना है, फाइव वोल्ट। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ हर एक पॉइंट पर पोटेंशियल क्या है, इक्वल, पोटेंशियल क्या है, same, potential difference, potential difference zero. तो अलग अलग डेफिनेशन दे सकते हो आप कि भाई a surface where potential is equal at every point is called equipotential surface, यही बोल सकते हो। A surface where potential difference between two points, potential difference between two points is always zero is called equipotential surface. बैठ गई मेरी बात? तो लिख लें इस चीज को, a surface where potential at every point same or potential difference between potential difference between two points, ये याद भी करना है आपको साथ में, potential difference between two points always zero is called equipotential surface. ठीक है, यानी आप बोलोगे डेल्टा वी, ये तो कितना आएगा आपका जीरो, ये आप बोलोगे वी क्या आएगा आपका कांस्टेंट। दोनों बातें समझ में आएगी नहीं आई आपको कि या तो उसका वी कितना होगा आपका जीरो, डेल्टा वी डिफरेंस कितना होगा आपका जीरो, या फिर आप कह सकते हो कि वी क्या रहेगा इसका कांस्टेंट। अब यहाँ से इससे बहुत सारे कंक्लूजन निकालेंगे इसी बात से। अभी आपने एक बात बोली थी कुछ देर पहले पहले बताओ E इक्वल टू क्या होता है बेटा? Minus dV upon d R. आपने देखो वी आपने क्या बोल दिया? कांस्टेंट। वी क्या बोल दिया आपने? ये डेल्टा वी कितना बोल दिया आपने? ज़ीरो। यानी अपन बोल सकते हैं वहाँ पे, यहाँ से कंक्लूजन क्या निकाल सकते हैं अपन, कि जहाँ पर जो इक्वी इक्विपोटेंशियल सरफेस का मतलब क्या हुआ, डेल वी कितना होगा आपका? ज़ीरो। ये इसको चलो यहाँ से नहीं निकाल रहा मैं, दूसरे पॉइंट से निकाल रहा हूँ एक बार। अभी दो सेकंड में वापस लेकर आ रहा हूँ इसको। सबसे पहले बात करते हैं वर्क से उठाते हैं बात। वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? तो याद करो अपन ने क्या वर्क के लिए फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है, V इक्वल टू क्या लिखा हुआ है, या डेल्टा वी क्या लिख सकता हूँ मैं, डेल्टा डब्ल्यू अपॉन क्यू, सही है। डेल्टा वी इक्वल टू क्या लिख रखा है, डेल्टा डब्ल्यू अपॉन क्यू। आते ही सबसे पहले ये लिखा था आज। तो बताओ वर्क डन किसके इक्वल होगा, क्यू डेल्टा वी, हाँ या ना? और डेल्टा वी कितना है आपका, Zero. At equipotential surface, equipotential surface के ऊपर बेटा डेल्टा वी कितना होता है आपका, तो आपका डेल्टा डब्ल्यू कितना हो जाएगा, हाँ या ना? तो पहला कंक्लूजन तो ये हुआ कि इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर, इक्विपोटेंशियल सरफेस के ऊपर यदि आप चार्ज को एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेकर जाओगे, ये आपकी मान लो इक्विपोटेंशियल सरफेस दिख रही है, इक्विपोटेंशियल सरफेस, इसमें चार्ज यहाँ पर है, इस पॉइंट ए पर चार्ज है, और ये यहाँ पर लेकर आए अपन पॉइंट बी पर क्यू को, तो वर्क कितना होगा, बोलेंगे वर्क कितना होगा यहाँ पर, ज़ीरो। पहली लाइन समझ में आई कि नहीं आई? रीजन समझ में आया? फॉर्मूला देखो बेटा, पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क अपॉन चार्ज, ये लिख रखा है। रिकॉर्डिंग चल रही है? नहीं, मेरे को भरोसा थोड़ा कम ही है। हम्म, ठीक है। गर्मी लगे तो ये वाला पंखा भी ऑन कर देना, खींचना उसको, ठीक है। घूम तो रहा ना? हाँ। वर्क डन ज़ीरो क्यों हुआ? क्योंकि देखो फॉर्मूला है potential equals to work upon charge. Work कितना, potential डिफरेंस इनटू चार्ज।
डेल्टा वी कितना हो गया आपका? ज़ीरो। कहाँ पर? इक्वी पोटेंशियल सरफेस, नाम ही लिया ना आपने, इक्वी पोटेंशियल सरफेस, तो ये वाला पार्ट कितना हो गया आपका? ज़ीरो। इस वाले पार्ट को ज़ीरो करते ही डेल्टा डब्ल्यू कितना हो जाएगा आपका? ज़ीरो। ठीक है, डेल्टा डब्ल्यू ज़ीरो, यानी अब ये ध्यान भी रखना है, प्रॉपर्टीज में आएगा आपके, किसमें आएगा? प्रॉपर्टीज में। प्रॉपर्टीज में बात करें अपन तो प्रॉपर्टीज में बोलेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस के, at equipotential surface work done on charge to displace one point to another point is always zero. ये आएगा प्रॉपर्टीज में आएगा। क्वेश्चन क्या आ सकता है आपके पास? Define electric potential, sorry define equipotential surface. Question क्या आएगा? Define equipotential surface and write two properties of equipotential surface, या write three properties of equipotential surface. तो प्रॉपर्टी डेफिनेशन समझ में आ गई आपको? प्रॉपर्टीज में क्या लिखोगे? पहला work done on, work done on at, work done at equipotential surface to displace a charge from one point to another point is always zero. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आप क्या करोगे? डिस्प्लेस करोगे, आपको वर्क डन कितना करना पड़ेगा? ज़ीरो करना पड़ेगा। अब इसी से वापस लाइन उठा रहा हूँ। वर्क का मतलब क्या होता है बेटा? वर्क का मतलब फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। भाई कोई ना कोई फोर्स लगा हुआ है यहाँ पर, और मान लो ये डिस्प्लेस हुआ है यहाँ से यहाँ तक कितना हुआ है? डेल्टा एक्स। कितना हुआ है? डेल्टा एक्स। तो मैं इसे लिख दूँ डेल्टा डब्ल्यू का फॉर्मूला एफ फोर्स डॉट, याद है वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? A B force displacement cos theta, F X cos theta, यहाँ डिस्प्लेसमेंट ले रहे हैं डेल्टा एक्स, तो क्या हो जाएगा? एफ डेल्टा एक्स और साथ में क्या जाएगा? इक्वल टू कितना जाएगा? इस वर्क का फॉर्मूला लिखा देखो। अच्छा फोर्स आया कहाँ से? F equals to Q E से। ये भी यहाँ पर फोर्स कौन सा है भाई? तो F equals to Q E delta X cos theta equal to zero. अब देखो क्यू ज़ीरो है क्या, पहले ये बताओ। नहीं, चार्ज खुद लेके आ रहे हो ना, भाई चार्ज हमने खुद ने कहा मैं लेके आया हूँ, यानी क्यू तो ज़ीरो नहीं है भाई। मल्टीप्लाई ज़ीरो हुआ है तो ढूंढना है कौन सा ज़ीरो है। कभी भी दो का मल्टीप्लाई ज़ीरो मल्टीप्लाई ज़ीरो वापस क्या नहीं होता, ज़ीरो नहीं होता, ये ध्यान तो सबको ही है।
या तो ये ज़ीरो होगा या फिर ये ज़ीरो होगा। ये सबको पता है ना कि भाई ए मल्टीप्लाई बी यदि आंसर आ गया आपका ज़ीरो, तो आप ये नहीं लिखते हो ए भी ज़ीरो और बी भी ज़ीरो, नहीं, आप ही लिखते हो मे भी हो सकता है ए ज़ीरो हो और मे भी हो सकता है क्या हो आपका बी ज़ीरो, दोनों एक साथ तो ज़ीरो कभी नहीं होंगे। हमें डायरेक्ट हमें पता करना है कि इसमें से ज़ीरो किसकी वजह से हुआ है। ठीक है, देखते हैं एक बार। बताओ चार्ज लेके आए एक नहीं लेके लाए थे ना, चार्ज ज़ीरो था क्या? नहीं, चार्ज तो ज़ीरो नहीं है, यानी इसकी वजह से तो ये ज़ीरो हुआ ही नहीं। चार्ज है तो चार्ज की वजह से क्या है, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड है, यानी इसकी वजह से भी ये क्या नहीं हुआ है, ज़ीरो नहीं हुआ है। दो बातें क्लियर हो गई। तीसरी बात, डिस्प्लेसमेंट आपने खुद ने किया है, आपने खुद ने कहा डिस्प्लेसमेंट है किया है, यानी वो भी ज़ीरो नहीं है, यानी क्यू भी ज़ीरो नहीं है, ई भी ज़ीरो नहीं है, डेल्टा एक्स भी ज़ीरो नहीं है, तो ज़ीरो किसकी वजह से हुआ है, कॉस थीटा की वजह से ज़ीरो हुआ है। तो यहाँ पर बोल सकता हूँ कॉस थीटा ये कितना हो गया ज़ीरो, यानी थीटा कितना हो गया आपका 90, थीटा कितना हो गया आपका। अब मेन इंपॉर्टेंट बात है कि ये थीटा है किसके बीच में एंगल, तो जब भी थीटा बोले तो थीटा है कहाँ, यहाँ है कि नहीं है, यहाँ क्या है क्यू, क्योंकि कोई डायरेक्शन होती है क्या नहीं, तो चार्ज का तो एंगल नहीं है ना, तो एंगल किसके बीच में है, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और डिस्प्लेसमेंट के बीच में। ये रहा डिस्प्लेसमेंट, ये रहा डिस्प्लेसमेंट और इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के बीच में एंगल कितना होगा 90। इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल कितना होगा आपका, इलेक्ट्रिक फ़ील्ड और डिस्प्लेसमेंट में एंगल कितना होगा, बहुत बार पूछा हुआ है। इक्विपोटेंशियल सरफेस पर, इक्विपोटेंशियल सरफेस पर, ये सरफेस डेल्टा एक्स का मतलब सरफेस, डेल्टा एक्स का मतलब ही क्या हुआ सरफेस। चलोगे कहाँ पर आप, सरफेस पे तो चलोगे, ये देखिए पोटेंशियल सरफेस है। प्रूफ करो कि prove that electric field is always perpendicular to equipotential surface. तो इक्विपोटेंशियल सरफेस पे तो डिस्प्लेसमेंट कराया आपने, इस सरफेस पे क्या आया इलेक्ट्रिक फ़ील्ड परपेंडिकुलर आया कि नहीं आया, आ गया। थोड़ा कम समझ में आया इसीलिए तो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ लाइन समझ में नहीं आ रही रिकॉर्डिंग वापस देखना, थोड़ा फास्ट करके देखना, नहीं तो या जो जो पॉइंट समझ में नहीं आ रही वो देख लेना, ठीक है। तो रिपीट करूँ इस चीज को, क्या आगे समझ में सिखवाल आगे पक्का चले आगे, चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं अपन। तो दो प्रॉपर्टीज हो गई, पहली प्रॉपर्टी क्या है, है? इक्विपोटेंशियल सरफेस में पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा ज़ीरो, ये तो पहली प्रॉपर्टी होगी। दूसरी वर्क डन कितना होगा, तीसरी प्रॉपर्टी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ऑलवेज क्या होगा? परपेंडिकुलर। सरफेस के इलेक्ट्रिक फ़ील्ड क्या होगा? हमेशा परपेंडिकुलर होगा। और चौथी प्रॉपर्टी जो उसी में लिख देता हूँ साथ साथ में, चौथी प्रॉपर्टी है two equipotential surfaces are never intersect. Two equipotential surfaces are never intersect. कैसे सर? समझे नहीं? ये देखो इधर, जैसे एक इक्विपोटेंशियल सरफेस है और ये मान लो ये पूरे कितने की कितने की वोल्ट की है? टू वोल्ट की, मान लो, जस्ट इमेजिन। और एक और इक्विपोटेंशियल सरफेस है ये वाली, ये कितने वोल्ट की है? थ्री वोल्ट की। तो बताओ इस पॉइंट पर पोटेंशियल कितना है? अब बोलोगे टू, इसके हिसाब से कितना है? टू, और इसके हिसाब से कितना है? थ्री। ये क्या बकवास है? और नहीं मेरी बात, यदि इंटरसेक्ट होता है, दो सरफेसेस यदि आपस में क्या होती है, इंटरसेक्ट होती है, तो इंटरसेक्शन पॉइंट पर एक एम्बिग्यूटी आ जाएगी नहीं आ जाएगी? एम्बिग्यूटी मतलब दो और तीन, या तो एक हो सकता है ना भाई। पोटेंशियल हमेशा किस पर डिपेंड करता है? पॉइंट्स पर डिपेंड करता है। इस पॉइंट पर या तो कितना हो सकता है दो, ये कितना हो सकता है तीन, टू या थ्री में से कोई एक हो सकता है। और तुम इस इंटरसेक्शन से क्या हो गया, एम्बिग्यूटी आ गई कि टू भी हो सकता है थ्री भी हो सकता है, ऐसा नहीं होगा, यानी ये फिजिबल ही नहीं है। इसलिए दो कभी भी इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या नहीं करेगी, इंटरसेक्ट नहीं करेगी। Two equipotential surfaces never intersect each other. बात करते हैं वापस equipotential surface, a surface where potential always same at every point, और we can say potential difference between two points is zero. अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज की बात करें तो delta V potential difference between, वापस उसी को बोल दो, वो कितना आएगा आपका जीरो। वर्क डन कितना आएगा, यानी कोई भी चार्ज को आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लेके जाओगे तो वर्क डन कितना करना पड़ेगा आपको, जीरो। तीसरा, इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा सरफेस के क्या होगा, परपेंडिकुलर। इलेक्ट्रिक फील्ड सरफेस के क्या होगा हमेशा, बैठ गया। और चौथा, कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेगा। यदि फिर भी भूल जाते हो, फिर भी क्या कर जाते हो आप, भूल जाते हो, उसका भी एक तरीका बताता हूं मैं आपको। एक सिंपल काम करते हैं, ये लिया अपन ने चार्ज लिया, और इस चार्ज के से ये सरफेस, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड कैसा होगा बेटा, ऐसा होगा कि नहीं होगा, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड होगा या नहीं होगा, ऐसे ही तो होगा। ऐसा करते हैं, ये, ये वाले पॉइंट लेते हैं और ये सारी प्रॉपर्टी निकाल रहे हैं। बताओ यहाँ पर पोटेंशियल कितना होगा इतनी डिस्टेंस पर, मान लो टू वोल्ट है, तो यहाँ पर भी कितना होगा और यहाँ पर भी कितना होगा, सही है। पहली बात तो पोटेंशियल क्या हो गया सेम, एक ही डायग्राम में सारी बात याद करा दूंगा। पोटेंशियल हर एक पॉइंट पर क्या है, डिफरेंस कितना है, तो मुझे बताओ, हमेशा ध्यान रखना, एक चार्ज को जब दूसरे चा-, दूसरे पॉइंट पर लेके जाते हो तो वर्क हमेशा किसके इक्वल होगा, Potential डिफरेंस को मल्टीप्लाई करना किससे? चार्ज से। ये आपने फॉर्मूला बहुत बार काम में लिया हुआ है। W equals to Q V. Q charge को आपको V potential पर लेके आया तो वर्क कितना करना पड़ेगा? Q V। यहां पर V, V का डिफरेंस कितना है? V का डिफरेंस कितना है? तो वर्क भी कितना आ गया भाई? Q charge को उठा के यहां से यहां तक लेके आए तो वहां यहां पर भी टू वोल्ट पे था, यहां पर भी कितना था? टू वोल्ट पे था। इसको यूं मान लो यहां पर था टू वोल्ट और यहां पर भी क्या था? टू वोल्ट। तो आप यहां से यहां लेके आए तो वर्क डन कितना होगा आपका? जीरो। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी तो उसकी क्या रह गई? सेम ना। उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या रह गई? तो वर्क डन कितना आ जाएगा? जीरो। और यहां से क्या दिख रहा है बताओ? ये इक्वी पोटेंशियल सरफेस दिख रही है क्या? और ये इलेक्ट्रिक फील्ड दिख रहा है क्या? ये देखो, ये परपेंडिकुलर दिख रहा है यहाँ पे, हाँ या ना? यदि यहाँ पर टू वोल्ट है तो पक्का यहाँ पर कितना होगा? कुछ कम होगा, वन वोल्ट होगा। यहाँ पे कितना होगा आपका? थ्री वोल्ट होगा। ऐसे थोड़ी होगा, ऐसे, ऐसे कोई आएगा क्या ऐसे जो इसको कट कर दे? नहीं, पॉसिबल ही नहीं है। और आगे ये वाली बात तो अपने दिमाग में ये वाली चीज भी बिठा लो, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अपन, और अपना टॉपिक चल रहा था एक और साथ साथ में, कैपेसिटेंस और कैपेसिटर, हाँ या ना? इस चीज को थोड़ा ढंग से देखना ना आज वापस, है ना। चालू करते हैं। टॉपिक का नाम था आपका कैपेसिटर, है ना। लिखना थोड़ी है, लिख रहे हो क्या? टॉपिक पढ़ने क्यों पलटे इतने? आवाज आई मुझे पेज की। टॉपिक का नाम क्या आपके पास? कैपेसिटर। और कैपेसिटर में सबसे पहले अपन लाइन क्या स्टार्ट करी थी, याद करो। कैपेसिटेंस एक वर्ड यूज किया था अपन ने क्या? इसमें अपन ने एक बार लाइन लिखी थी, क्या लाइन लिखी थी किसी को याद है क्या? है क्या लिखा था? कैपेसिटी। नहीं बेटा, मैं स्टार्टिंग से करा रहा हूं। सबसे पहले क्या लिखा था अपन ने? Capacity to hold the charge, ये लिखा था, capacity to hold the charge. Capacity to hold the charge is called capacitance. ठीक है, आपको सिर्फ पूरा फोकस ये करना है कि जो पढ़ा अभी याद हो जाए और कुछ नहीं करना, आप पूरे फ्री माइंड रहो बाकी चीजें। Capacity to hold the charge, कितना चार्ज को अपन होल्ड कर सकते हैं उसको अपन क्या बोलेंगे? कैपेसिटी। ठीक है, मान लो कोई भी बॉडी है, कोई भी बॉडी ये वाली, और उसको अपन चार्ज दे रहे हैं, तो देखो, हमेशा ध्यान रखना, कभी भी आप किसी बॉडी को चार्ज दोगे ना, एक बार तो पहली बार तो ले लेगा, लेकिन दूसरी बार उसको नाटक आएँगे। दूसरी बार उसको क्या आएँगे? और तीसरी बार देखो तो और नाटक आएँगे। वो जितना देते रहोगे उससे ज़्यादा नाटक बढ़ते जाएँगे। बोले, सर, कैसे समझे नहीं? इधर देखो, ये है आपके पास कोई बॉडी है। मान लो इसको मैंने सिर्फ़ ओनली इतना से एक चार्ज एक चार्ज दिया, चुपचाप ले लिया इसने, क्योंकि इसके पास कोई अपोज करने के लिए था ही नहीं। लेकिन सोच के देखो, अब अगली बार मैं प्लस दूँगा तो ये क्या करेगा? ये प्लस उसका रिपल्सन करेगा नहीं। अपोज कर रहा ना, नाटक आ रहे ना इसको। फिर भी अपन ज़बरदस्ती इसको देंगे कि ले तो उसको और ज़बरदस्ती दिया। अब अगली बार जो मैं सोच रहा हूँ कि इस प्लस को एक और दे दूँ तो अब क्या होगा? इसको चूल मचेगी कि हम तो नहीं जाए, हम दोनों दोनों लड़ेंगे ये। इस चार्ज को यहाँ पर मत लेके आओ। लेकिन अपन क्या करेंगे? ज़बरदस्ती देंगे तो हमको, अपन को क्या करना पड़ेगा? वर्क करना पड़ेगा। और वो फिर यहाँ पर क्या होगा? स्टोर होगा। ज़बरदस्ती करनी पड़ेगी। ये स्टोर हो गया। फिर और देखो, फिर सोचा एक और दे दे। अब तीनों क्या करेंगे? अपोज करेंगे। चलो और दे दिया। अब चार्ज कितने हो गए? चार। अब पाँच हो दूँगा तो? ये चारों मिलके क्या करेंगे उसका? अपोज। तो ढंग से देखो इनका पोटेंशियल बढ़ता, बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है? मेरा कहना मतलब क्या है कि अब यदि मैं यहाँ पर चार्ज और देता हूँ क्यू, अभी यहाँ पर पोटेंशियल कितना है आपका? वी, समझना। तो पहली बात तो मुझे वर्क करना पड़ेगा। कितना वर्क करना पड़ेगा? W equals to Q V. और नहीं मेरी बात एक तो चीज़ कि इसको मुझे और चार्ज देना है तो मुझे वर्क करना पड़ेगा, और वर्क करूँगा तो वर्क कहाँ जाएगा? इसके अंदर एनर्जी की फॉर्म में स्टोर होगा कि नहीं होगा? होगा। तो इसका पोटेंशियल बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बढ़ेगा। तो अपन एक सिंपल लाइन बोली यहीं से, क्या कि किसी बॉडी को जब आप चार्ज दे रहे हो, चार्ज क्यों दे रहे हो, तो जितना ज़्यादा आप चार्ज दोगे, जितना ज़्यादा आप क्या दोगे, चार्ज दोगे, उसका उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा, पोटेंशियल हो जाएगा। तो क्यू बढ़ेगा तो क्यू के साथ साथ क्या बढ़ेगा, पोटेंशियल बढ़ेगा। दिमाग में रह जाएगी चीज। जब पोटेंशियल बढ़ेगा तो प्रोपोर्शनलिटी हटाओ, तो प्रोपोर्शनलिटी क्या आया, Q equal to C V. एक तो फॉर्मूला याद रहना चाहिए, Q equal to C V, Q equal to C V. और या फिर अपन ने बोला कि यहाँ से C कितना आ गया आपका, Q upon V, C equal to कितना आ गया आपका, यूनिट और डायमेंशन आप निकालोगे या मैं निकालूं? यूनिट तो बता चुका हूं पहले से कितनी होती है, फेराडे। क्या होती है, फेराडे। और डायमेंशन आप निकालोगे कि मैं निकालूं? निकाल लोगे? देखो आज आदत हमेशा बता रखी मैंने, पोटेंशियल की तो याद रहना चाहिए। क्या होता है पोटेंशियल का, एम वन एल टू, तूने एल वन बोला पहले, है ना, इसीलिए अनशन नहीं बोलना। हाँ।
T minus three A minus one तो क्यू तो कितना होता है आपका? ए वन टी वन और पोटेंशियल हो गया आपका M one L two T minus three A minus electrostatic के अंदर, यानी पूरा ये आप मान के चलो, वो चार पहले की और इस साल ये एक, सारे सारे आ जाएँगे एक साथ। इसी पोटेंशियल से मैं पूरे इलेक्ट्रोस्टैटिक के निकाल सकता हूँ। निकाल कर देखना, सारे निकल जाएँगे आप। हाँ सोल्व कर लोगे इसको? ऊपर गया तो कितना हो गया? M minus one L minus two और टी ऊपर गया तो क्या हो टी फोर हो गया और A one sorry A two हो जाएगा सॉरी ठीक है? अब यहाँ से स्टेप सुनो। क्या सुनो आप? वो इंपॉर्टेंट पेपर में पक्का आपसे तो कैपेसिटेंस निकालने के लिए आएगा। क्या आएगा? तो जो बोल रहा हूँ वही निकालना है। कैसे करोगे? जब भी आपसे कभी कोई पूछे कि सर इसका कैपेसिटेंस निकाल तो सबसे पहले सोचना है कि मैं पोटेंशियल कैसे निकाल सबसे पहले कोशिश क्या करनी है? पोटेंशियल निकाल स्टेप नंबर वन क्या है? कि पहले आप फाइंड करो क्या उसका पोटेंशियल। या तो डायरेक्टली फॉर्मूला हो और फॉर्मूला नहीं हो या उसका इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता हो, दो बातें हो जाइए। या तो आपको क्या पता होगा उसका? डायरेक्ट फॉर्मूला पता होगा किसका? पोटेंशियल। जो पिछला पढ़ा था ना अपन ने, वो फॉर्मूला पता होगा। वो नहीं पता तो आपको इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता होगा। और एक चीज अलग से दिखा देता हूँ, याद कर लेना, कभी भी आपको पोटेंशियल निकालना है तो सिंपली बोलोगे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इनटू डिस्टेंस। क्या बोलोगे आप? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड इनटू डिस्टेंस। करवा चुका हूँ पहले से ही। E equal to V upon R या V equal to E into R. तो यदि आपको पोटेंशियल नहीं पता और क्या पता आपको? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता है, तो क्या करोगे आप? आप पोटेंशियल निकालने के लिए इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को किससे मल्टीप्लाई कर दोगे? डिस्टेंस से। किससे? डिस्टेंस से। जब भी आपको पोटेंशियल निकालना हो, अब ध्यान रखना, मैं वापस लाइन बोल रहा हूँ, जब भी आपको क्या निकालना हो पोटेंशियल, तो पहले आप इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पता हो तो इलेक्ट्रिक फ़ील्ड निकालो और उसको मल्टीप्लाई किससे कर दो? आर से, डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो। कर देंगे? चलो, तो स्टेप नंबर वन तो था कि पहले अपन क्या निकालेंगे? पोटेंशियल निकालेंगे। पहले क्या निकालेंगे अपन? और step number one. Step number two, आपके पास डायरेक्टली चार्ज है तो, तो डायरेक्टली वैल्यू रख दो। दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो मिलेगा आपको डायरेक्टली चार्ज दे देगा कि साहब चार्ज क्यों है, फिर तो मौज बन गई, क्यू आ गया। वो चार्ज नहीं दे, वो देगा आपको चार्ज डेंसिटी। क्या देगा आपको?
तो चार्ज डेंसिटी देते हैं, यदि लेंथ पे है तो क्या बोलोगे आप? चार्ज बराबर charge density into length. Area दे रखा है तो चार्ज डेंसिटी इंटू एरिया। पिछले चैप्टर में ये तो किया था अपन ने, तो ये काम करेंगे। और स्टेप नंबर थ्री, थ्री बराबर क्या होता है? क्यू अपॉन वी। क्यू रख दो, वी रख दो, दोनों को सोल्व कर दो। ये पूरे स्टेप ध्यान रख लेना, ठीक है। उसका सबसे सिंपल एग्जांपल कर लेते हैं उसका एक बार। सिंपल एग्जांपल क्या है भाई? ये एक मेटेलिक स्पीयर है, क्या है आपका एक, और इसके ऊपर अपन ने चार्ज दिया हुआ है सब पहले से, ये लो ये लो। अब ध्यान दो, जब भी आपको स्पीयर मिलेगा ना तो आपको है ना चार्ज डेंसिटी नहीं देगा वो। क्यों? क्यों इनफाइनाइट वाली बात ही नहीं ना। डेंसिटी कब देते हैं आपको? जब वहां पर कोई इनफाइनाइट वाली बात हो, या कोई इनफाइनाइट वाली बात होगी ही नहीं। टोटल चार्ज कितना दिख रहा है आपको? क्यू दिख रहा है यहाँ पे, तो गिवन है पहले से ही कि एक मेटेलिक बॉडी जिसके ऊपर चार्ज कितना है क्यू, और इसकी रेडियस कितनी है आर। एक मेटेलिक बॉडी जिसके ऊपर चार्ज कितना है क्यू, रेडियस कितनी है आर। क्या क्या निकालना है आपको? कैपेसिटेंस। क्या निकालना आपको? स्टेप बोलो। पहले क्या निकालना? फाइंड potential. फाइंड पहले पोटेंशियल निकाल ले। V इक्वल टू कितना होता है भाई? के बोलो Q अपॉन आर. यहां से क्या आ गया आपके पास? पोटेंशियल, क्योंकि पता था इसका पोटेंशियल। हाँ, अब स्टेप नंबर टू, चार्ज निकालना है, सॉरी कैपिटल लिखना पड़ेगा ना। V इक्वल्स टू आ गया, we know that K Q upon R, ये तो आ गया पोटेंशियल यहाँ पे, आर एफ कैपिटल आर लिख देते हैं। स्टेप नंबर टू क्या था? चार्ज क्यू पहले से गिवन है, सॉल्व करना है क्या? नहीं, आ रखा क्यू चार्ज। सीधा कहां जाएंगे? कैपेसिटेंस सी पर, और कैपेसिटेंस सी का फॉर्मूला बोलो आप, क्यू अपॉन वी। क्यू तो पहले से दे रखा कितना है क्यू, और वी कितना है आपका के क्यू अपॉन आर, तो ये लिख लो के क्यू अपॉन आर, आर से आर कैंसिल। के क्या होता है? One upon four pi epsilon naught, तो वन अपॉन ऊपर चल जाएगा तो सी कितना आ जाएगा? वन अपॉन, ये हो गया फोर पाई एप्सिलॉन नॉट. बैठा कि नहीं बैठा? यदि मीडियम है तो C equals to four pi epsilon M R, ये है मीडियम है, और ये क्या हो गया आपका वैक्यूम के लिए। अब ध्यान रखना epsilon R upon epsilon naught.
Epsilon M epsilon R बराबर क्या होता है? Epsilon M upon epsilon naught. इसी एप्सिलॉन आर को अपन इस चैप्टर में आप क्या बोलेंगे? के बोलेंगे साथ साथ। एप्सिलॉन एम कितना आ गया? एप्सिलॉन आर नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे इसको? के। तो कितना आ गया? के एप्सिलॉन नॉट. तो लिख दूं यहाँ पर एप्सिलॉन एम को क्या लिख दूं मैं? के एप्सिलॉन नॉट. तो आ गया अपने पास C M equals to four pi K epsilon naught, और ये क्या आ गया आपका आर, और four pi epsilon naught R, four pi epsilon naught R क्या है आपका? सी नॉट है कि नहीं? तो सी एम कितना आ जाएगा? के सी नॉट. बैठा कि नहीं बैठा? बैठ गया सबको? सर यहां से क्वेश्चन कैसे कैसे बनेंगे? सबसे जो बढ़िया क्वेश्चन तो है वो ये बनता है बार बार कि ये स्फीयर है, है ना, दो इक्वल स्फीयर है, एक एक जैसे ही है, उनका कैपेसिटेंस क्या होगा? सेम होगा या अलग अलग होगा? सेम होगा नहीं होगा? क्यों देखो स्फीयर, होलो स्फीयर के लिए या मेटेलिक स्फीयर के लिए कैपेसिटेंस किस पर डिपेंड कर रहा है? रेडियस। किसके ऊपर? यदि किसी की रेडियस डबल कर दी तो कैपेसिटेंस भी क्या हो जाएगा? डबल। रेडियस ट्रिपल तो कैपेसिटेंस भी। तो यहां मैटर क्या कौन, कौन करेगा? रेडियस। और बोल दिया कि दो मेटेलिक स्फीयर एक जैसे हैं एकदम, तो आप बोलोगे दोनों का कैपेसिटेंस क्या है? सेम। साइज डबल तो कैपेसिटेंस डबल, और कैपेसिटेंस डबल तो चार्ज भी क्या हो जाएगा आपका? डबल। भाई कैपेसिटेंस डबल तो चार्ज भी क्या हो जाएगा आपका? डबल। कैपेसिटेंस ट्रिपल तो चार्ज भी क्या हो जाएगा? ट्रिपल। ये ध्यान रखना बस। दूसरा बोला कि इसमें क्या कर दिया अपन ने? मीडियम भर दिया। अब कैपेसिटेंस कितना हो गया तो क्या बोलेंगे? के टाइम्स। तो वो के की वैल्यू देगा कि भाई मान लेते हैं कि मेटेलिक स्फीयर की कैपेसिटेंस कितना है, इतना है, और आपने उसमें ये भर दिया, मीडियम भर दिया आपने, और उसका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है? थ्री। तो अब कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा? तो यदि मैं दे दूं फाइव है, ये कितना दे दूं मैं? फाइव। फाइव फैराड दे दिया, और मैंने बोला मैंने एक मीडियम डाला जिसका डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है? टू। तो बताओ आप कैपेसिटेंस कितना हो जाएगा? टेन। भाई मैं बोल रहा हूं अभी कैपेसिटेंस कितना है? फाइव, फाइव। और फिर मैंने कहा भाई क्या कर दिया मैंने के, बैठिए एक मिनट रोकना।